नमस्कार दोस्तों, Technical Jugaad Hindi चैनल की एक नई वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम है राज और कल रात आठ बजे वाली वीडियो के अंदर मैंने आपको इसी लाइट के बारे में बताया है कि अगर आपके पास इस टाइप की लाइट है और उसके अंदर इस टाइप का कंट्रोलर लगा है और उसकी जो वायर है आपकी निकल गई है कंट्रोलर से और आपको समझ में नहीं आ रहा कि किस तरीके से कौन सी वायर कहाँ पे जोड़नी है, तो आप मेरी कल आठ बजे वाली वीडियो को देख सकते हो और अपनी लाइट के कनेक्शन दोबारा से कंट्रोलर के अंदर कर सकते हो। वहीं मेरे पास ना काफ़ी दिन से ये भी कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमारी लाइट का जो कंट्रोलर है वो ख़राब हो गया है, जल गया है, गुम हो गया है, तो क्या हम अपनी इस लाइट को बिना कंट्रोलर के यूज कर सकते हैं या फिर हमें ये लाइट फेंकनी ही पड़ेगी। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको वही चीज़ बताऊंगा कि भाई अपनी लाइट को आप बिना कंट्रोलर के किस तरीके से यूज कर सकते हो, आपको किसी भी लाइट को फेंकने की ज़रूरत नहीं है। तो वीडियो को भाई बिल्कुल आप ध्यान से देखें, क्योंकि अगर जो चीज़ मैं आपको वीडियो के अंदर बता रहा हूँ वो चीज़ में अगर आपने थोड़ी सी भी गलती कर दी तो फिर ये आपकी पूरी की पूरी लाइट ख़राब हो जाएगी और फिर आप मुझे कमेंट करके ये मत बोलना कि सर आपने ऐसे बताया था और हमारी लाइट पूरी ख़राब हो गई है। तो ये चीज़ आप ध्यान से रखना। तो वीडियो को आप शुरू से एंड तक देखें और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय न गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए आज की वीडियो के अंदर मैंने दो लाइट ली है, इसके अंदर हमारे टोटल छः वायर है और इसके अंदर हमारी टोटल पांच वायर है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग ना वायर को भी लेके कंफ्यूज रहते हैं कि सर हमारी लाइट के अंदर तो चार वायर है, हमारी लाइट के अंदर तो छः वायर है। तो इसीलिए मैंने दो तरह की लाइट ली है, इसके अंदर हमारे पांच वायर है, इसके अंदर छः वायर है। तो देखिए हमें क्या करना है, जैसे कि मैं आपको दोनों लाइट पहले चेक करा दूं कि दोनों की दोनों लाइट हमारी काम कर रही हैं। ये देखिए यहाँ पे मैं अगर इसको सप्लाई देता हूँ तो दोनों की दोनों हमारी लाइटें काम कर रही हैं और इसको मैं एक बार ऊपर से जला दूं, ये देखिए दोनों की दोनों लाइटें हमारी काम कर रही हैं, क्योंकि इस टाइम पे इनका कंट्रोलर बिल्कुल ओके है। ये सिर्फ आपको सिखाने के लिए मैं आपको इसके कंट्रोलर की वायर के कनेक्शन डायरेक्ट करके बता रहा हूँ, ताकि अगर आपकी ये प्रॉब्लम है, आपका कंट्रोलर ख़राब हो चुका है, तो आप बिना कंट्रोलर के आप अपनी लाइट को यूज कर पाओ। तो यहाँ पे ये दोनों लाइट हमारे काम कर रही हैं, तो मैं इसको यहाँ से निकाल देता हूँ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो मेरे पास ये वाली लाइट है इसके अंदर हमारी टोटल पांच वायर है, इसके कनेक्शन मैं आपको हटा के और फिर से बिना कंट्रोलर के किस तरीके से इसको यूज करना है वो बताता हूँ। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इस बॉक्स को खोलना है। तो इस बॉक्स को खोलने के लिए यहाँ पे हम ओपनर का यूज करेंगे। तो ये देखिए ये मेरे पास ओपनर है और इस ओपनर की मदद से हम इसको खोलेंगे। इस तरीके से आपको बिल्कुल प्यार से इसको उठाना है, बड़े आराम से ये खुल जाएगा। तो यहाँ पे ये हमारा बॉक्स खुल गया है और इसे मैं जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा। तो टोटल इसके अंदर हमारी कितनी वायर है, दो तो हमारी मेन सप्लाई की वायर है और तीन वायर हमारी इस लाइट के अंदर से आ रही हैं जो कि इसके साथ में जुड़ी हुई हैं। तो हम क्या करेंगे, इन पांचों वायर को ऐसे निकाल देंगे इस सर्किट से। हम ये समझेंगे कि भाई ये सर्किट हमारा खराब है, हमें अपनी लाइट को बिना सर्किट के यूज करना है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इनकी वायरों को यहाँ से हटा देते हैं। तो मैं फटाफट क्या करता हूँ, इन वायर को यहाँ से हटा देता हूँ, फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने कंट्रोलर से सभी वायरों को अलग कर लिया है। अब इस कंट्रोलर को हम रखेंगे साइड में, क्योंकि हम ये समझ के चल रहे हैं कि भाई हमारे पास कंट्रोलर नहीं है, हमें बिना कंट्रोलर के इस लाइट को यूज करना है। तो देखिए अब हमें इसके अंदर कनेक्शन कैसे करने हैं। यहाँ पे आपको क्या करना है कि जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी है उस वायर को आपको अलग करना है, और जिस वायर के अंदर शुरू से लेके एंड तक कोई भी एलईडी नहीं जुड़ी हुई है उस वायर को अलग करना है। तो ये चीज ना आपको ऐसे वायर को थोड़ा सा खोल के देखना पड़ेगा, तभी आपको समझ में आएगा। तीन चार वायर को इस तरीके से थोड़ी सी लंबी सी आप कर लोगे ना तो ऐसे आपको समझ में आएगा। यहाँ से जैसे कि मैं इतनी बड़ी लाइट को खोल लेता हूँ। अब यहाँ पे जैसे कि ये हमारी एक एलईडी लगी है तो ये वायर हमें पता चल गया, एक वायर तो हमारी यहीं पे जुड़ी हुई है, तो एक वायर ये हो गया। उसके बाद हम ऐसे ही आगे देखेंगे, इस वायर को खींच के देखते हैं ये किसके साथ जुड़ी हुई है। तो इसको हम देखते हैं यहाँ पे कौन सी वायर है ये। देखिए दूसरी वायर मुझे यहाँ पे ये वाली मिल गई, ये देखो एक वायर ये हो गई और एक वायर हमने यहाँ पे ढूंढी है। अब इसके अंदर हमारी एक वायर बची है। तो यहाँ पे इस वायर को अगर आप ध्यान से देखोगे, इसको कुछ दूर तक देखोगे तो इसके अंदर आपको कोई भी एलईडी लगी नहीं मिलेगी। इस, ये ऐसी एक वायर यहाँ से लेके इस लाइट की जो एंड वाली लाइट है वहां पे ऐसे डायरेक्ट जुड़ी हुई है, तो इसके अंदर हमारी कोई भी एलईडी नहीं है। मेरा सीधा सा कहने का मतलब ये है कि आपको अपनी लाइट के अंदर ऐसी वायर को अलग करना है जिसके अंदर हमारी एलईडी लगी है, और जिसके अंदर एक भी एलईडी नहीं लगी है उस वायर को अलग कर लेना है। तो जिस वायर के अंदर एलईडी लगी है उन दो वायर को हम एक साथ जोड़ देंगे। यहाँ, यहाँ पे ये चीज आपको ध्यान रखना है कि जिस भी वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी है, बेशक तीन वायर के अंदर एलईडी लगी हो, चार वायर के अंदर एलईडी लगी हो, उनको आपको एक साथ जोड़ लेना है। तो यहाँ पे मैंने क्या करा, एलईडी वाली वायर को एक साथ जोड़ लिया। अब उसके बाद हाँ, यहाँ पे हमारे पास एक वायर बचती है और इसके अंदर क्या है कि हमारे शुरू से लेके एंड तक कोई भी एलईडी बीच में नहीं लगी हुई है, इस वायर को आपको अलग करना है। तो इस तरीके से जब हमने अलग कर लिया तो यहाँ पे हमारे पास टोटल कितनी वायर आ गई, दो। अब इन्हीं वायर को आपको कनेक्शन करना है। अब इसको आप डायरेक्ट ही जोड़ सकते हो। इस वायर को भी मैं थोड़ा सा छील लूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने वायर को भी छील लिया है। तो यहाँ पे एक बार फिर से मैं आपको बता रहा हूँ कि जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी थी उस वायर को मैंने एक साथ यहाँ पे जोड़ दिया है। तो दोनों वायर को एक साथ जोड़ दिया तो ये दोनों वायर एक ही हमारी मानी जाएंगी। और यहाँ पे ये हमारी सिंगल ही वायर थी तो इसको हम सिंगल ही रखेंगे। तो इस तरीके से ये हमारे पास टोटल दो वायर आ चुकी है और इन्हीं दो वायर को हमें सीधा ही सॉकेट के अंदर लगाना है। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको सीधा ही सॉकेट के अंदर लगाऊंगा। तो ये आप देख लो आपके सामने सब कुछ काम हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारी लाइट बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है बिना कंट्रोलर के। यानी अगर आपके पास कंट्रोलर नहीं है तो इस तरीके से आप अपनी लाइट को यूज कर सकते हो। एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो कंट्रोलर होता है ना, इसके अंदर क्या होता है कि हमारे आठ तरह के डिजाइनिंग से लाइट जलती है। तो अब जब आप इसे बिना कंट्रोलर के यूज करोगे तो ये सिंपल कंटिन्यू लाइट जलेंगी। अभी आपको वीडियो के अंदर ये लग रहा होगा कि भाई ये ब्लिंकिंग हो रही है लाइट, लेकिन ऐसा नहीं है, सारी की सारी लाइट हमारी कंटिन्यू जल रही है, इसके अंदर ब्लिंकिंग नहीं होगी क्योंकि कंट्रोलर हमने इसके अंदर से हटा दिया है। तो ये देखिए, मैं अपने ऊपर वाली लाइट को बंद करूंगा तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सारी की सारी लाइट हमारी कंटिन्यू जल रही है, इसके अंदर ब्लिंकिंग वगैरह नहीं हो रही है। क्योंकि ये जो वीडियो बन रही है ये मोबाइल कैमरे से बन रही है, इसलिए आपको कई बार लाइट के अंदर ऐसे लाइट में ब्लिंकिंग करते हुए दिखाई दे रही होगी। ये देखिए, मैं अपने हाथ को इस तरीके से हटाऊंगा तो यहाँ पे भी आपको ऐसे ब्लिंकिंग सी दिखाई दे रही है, बट ये लाइट हमारी कंटिन्यू जल रही है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि अगर आपकी किसी भी लाइट के अंदर इस टाइप का कंट्रोलर लगा है और आप उसे हटा के इस तरीके से डायरेक्ट कर दोगे तो उसके अंदर एक ही तरह से लाइट जलेगी, सारी की सारी लाइट हमारी कंटिन्यू जलेंगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, लेकिन हाँ, आप अपनी लाइट को यूज जरूर कर सकते हो, ये चीज़ मैं आपको बताना चाहता था। तो ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गई कि इसके अंदर किस तरीके से वायर के कनेक्शन करने हैं। तो चलिए अब मैं इस बॉक्स के अंदर आपको कनेक्शन बताता हूँ, क्योंकि उस लाइट के अंदर हमारी टोटल पांच वायर थी, तो पांच में से हमने लाइट वाली वायर का यूज करा था और लाइट वाली टोटल कितनी वायर थी हमारी, तीन थी। तो इसके अंदर लाइट वाली जो वायर है टोटल हमारी कितनी है, चार है। तो इसका भी कनेक्शन एक बार आप समझ लो। इन दोनों के कनेक्शन आपने समझ लिए ना, तो फिर आप किसी भी लाइट के अंदर बड़े आराम से बिना कंट्रोलर के कनेक्शन कर सकते हो। तो ध्यान से देखना। तो इसके अंदर भी सेम प्रोसीजर वही है, इसको हमें डिब्बी को खोलना है। कहाँ गया भाई मेरा ओपनर, मैं ओपनर से खोलता हूँ क्योंकि नेल से खुल नहीं रहा। तो इस तरीके से हम इसको इस तरीके से खोलेंगे और एक बार मैं क्या करता हूँ, इसकी भी वायर को फटाफट हटा लेता हूँ और फिर उसके बाद आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, मैंने इस कंट्रोलर से सभी वायर को हटा दिया है और इस कंट्रोलर को अब हम रखेंगे साइड में, क्योंकि हम अपनी इस लाइट को बिना कंट्रोलर के यूज करना चाहते हैं। तो देखिए, अब इसमें मेन लोगों को कंफ्यूजन क्या आ रही है कि जैसे कि इस लाइट के अंदर तो हमारी चार वायर है और जो मैंने अभी आपको दिखाया था इसके अंदर हमारी टोटल कितनी वायर आ रही थी, तीन वायर आ रही थी। तो इसी में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यार इसमें आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना। इसके अंदर भी क्या करना है आपको, मैंने आपको क्या बताया था शुरू में कि आपको ऐसी वायर को अलग कर लेना है जिसके अंदर हमारी एलईडी लगी हुई है। तो यहाँ पे भी हम उसी तरीके से काम करेंगे। यहाँ पे कुछ दूरी तक हम वायर को खोलेंगे, ये देखिए यहाँ तक हम खोल लेते हैं, ठीक है। देखिए अब इसके अंदर भी हमें क्या करना है, इसके अंदर भी वही तरीका है कि जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी है उस वायर को आपको अलग कर लेना है। तो यहाँ पे एक वायर मुझे पहले मिल गई है और इसी तरीके से हम इसके अंदर देखते हैं तो ये व्हाइट कलर की एलईडी हमारी लगी है, तो यहाँ पे एक वायर हमें और मिल गई है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि हमें यहाँ पे दो वायर मिल चुकी है। आप देख सकते हो दो वायर है जिसके अंदर हमारी अलग अलग कलर की एलईडी लगी है। अब यहाँ पे हमारे पास टोटल दो वायर बचती है। अब इस लाइट के अंदर क्या था कि एक ही वायर दे रखी थी जिसके अंदर हमारी एलईडी नहीं लगी हुई थी, लेकिन मेरे इस लाइट के अंदर क्या है कि दो वायर के अंदर तो एलईडी दे रखी है और दो वायर हमारी खाली गई हुई है, तो इसके अंदर कोई भी एलईडी नहीं लगी है। जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी है उनको मैंने अलग कर लिया है और इसको हम एक साथ इस तरीके से जोड़ लेंगे और ये जो दो वायर है इसको हम एक साथ जोड़ लेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट इन दोनों वायर को जोड़ लेता हूँ, फिर आपको इसको चेक कराता हूँ कि ये लाइट हमारी किस तरीके से काम करती है। बिल्कुल बढ़िया तरीके से हमारी लाइट जल रही है और यहाँ पे आपको वीडियो के अंदर फिर से लग रहा होगा कि ये लाइट ऐसे ब्लिंकिंग कर रही है, लेकिन मैं आपको फिर से वही चीज दिखा रहा हूँ। देखिए मैं ऊपर वाली लाइट को बंद करूंगा तो ये लाइट आपको कंटिन्यू जलती हुई दिखाई देगी।
तो इस तरीके से अगर आप अपनी किसी भी राइस लाइट के अंदर से कंट्रोलर को हटा देते हो, जिसके अंदर इस टाइप का बड़े वाला कंट्रोलर लगा होता है, तो आपकी लाइट जलेगी तो, लेकिन कंटिन्यू जलेगी, उसके अंदर ऐसे अलग अलग डिजाइनिंग से लाइट नहीं जलेगी, क्योंकि डिजाइनिंग से लाइट जलवाने का काम ये हमारा कंट्रोलर करता है। लेकिन क्या होता है कि कई बार ये ख़राब हो जाता है या जल जाता है, या फिर कई बार हमें मार्केट में नया नहीं मिलता, तो हमें इसी तरीके से जुगाड़ करके अपनी लाइट को यूज करना है। तो यहाँ पे मैंने ये चीज़ बता दी। अब देखिए मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको क्या बताऊंगा, जो कि काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट्स करके मुझसे पूछा है कि सर हमारे पास दो तो इस तरीके की लाइट है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे एक लाइट ये होगी और एक ये होगी। अब इसके अंदर क्या हम अपने एक कंट्रोलर से दोनों के कनेक्शन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, तो वो चीज़ें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताऊंगा कि आप कनेक्शन कर सकते हो कि नहीं कर सकते, काम करेगी लाइट कि नहीं करेगी, सब कुछ प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। तो आप मेरी नेक्स्ट वीडियो जरूर देखना। तो नेक्स्ट वीडियो हमारी अब आएगी रात को आठ बजे, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो Umeed Karta Hu Ki आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो भाई वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।